Hello guys, good evening to all of you. Guys, आप सभी लोग ये तो जानते होंगे कि एयू यूनिवर्सिटी जो है वो अभी क्लासेस के लिए क्लोज़ है। और क्लोज से याद आया कि मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि जो यूनिवर्सिटी है, जो प्रवेश भवन हो रहा है वो नाइन एंड टेंथ जनवरी को बंद रहेगा, ठीक है। तो ये लीजिए क्या है, बंद है, सैनिटाइजेशन के लिए बंद हो रहा है। तो गाइस, इस video में हम लोग बात करेंगे कि जो एयू है उसमें जो क्लासें हैं वो किस तरह से चलेंगी। आपको ये तो पता है कि अभी जब बंद है तो क्लासें जो स्टार्ट होंगी वो ऑनलाइन ही स्टार्ट होंगी, बट इसमें ऑफलाइन क्यों नहीं, इस बारे में थोड़ी सी हम लोग चर्चा करेंगे। और ये भी इसमें चर्चा करेंगे हम लोग कि जो ऑनलाइन क्लासें हैं वो स्टार्ट होने के बिल्कुल नज़दीक हैं। कहने का मतलब ये है कि कुछ कुछ colleges जो होते हैं, कुछ कुछ जो colleges हैं उन्होंने तो अपनी डेट भी जारी कर दी है। अभी हम लोग आगे इस video में बात करेंगे। उन्होंने अपनी डेट भी जारी कर दी है, नोटिस भी निकाल दी है कि इतनी डेट से ऑनलाइन क्लासें start होंगी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो जो क्लासें हैं वो start होंगी, ऑनलाइन मोड में होंगी, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे स्टूडेंट्स। तो au main campus ऑफलाइन या ऑनलाइन क्लासेस, तो आपको सबको ये तो इतना पता ही है कि जो क्लासें हैं वो अभी ऑनलाइन मोड में ही जारी की जाएंगी, ठीक है। अभी ये ऑफलाइन नहीं, तो ये ऑनलाइन ही होंगी। और ऑनलाइन होने से पहले मैंने आपको बता दिया है कि enrollment का जो प्रोसेस है वो भी होगा। जब तक सारे enrollment, सभी बच्चों के enrollment हो जाएंगे उसके बाद ही ये क्लासें start की जाएंगी। सो गाइस, अगर आप लोगों ने enrollment process या enrollment अभी तक नहीं करवाया है तो आप जा कर के यूनिवर्सिटी में au main campus में अपना enrollment करवा सकते हैं, जो एयू के होंगे वो स्टूडेंट्स के लिए। अभी जो enrollment का प्रोसेस है वो एयू के लिए मैंने बताया है एयू के बारे में, यानी कि au main campus में enrollment कैसे होता है, कितनी समय जाना है आपको, किस दिन के किस दिन के बीच में जाना है आपको, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ये सारी चीज़ें मैं इसके पर एक video अपलोड कर चुका हूँ। अगर आप लोग वो video नहीं देखे हैं तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर दे, देख लेंगे, या फिर मैं इस video के डिस्क्रिप्शन लिंक, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप यहां से भी जाकर देख सकते हैं। तो गाइस, ये तो आपको पता हो गया यहाँ पर कि जो क्लासें हैं अभी वो ऑनलाइन मोड में ही start होंगी, ये ऑफलाइन में नहीं start होंगी अभी। लेकिन क्या है कि कुछ जो, अ, affiliated कॉलेज हैं, इससे संगठित कॉलेज हैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के, वो अपनी ऑनलाइन क्लासें start कर रहे हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, वो जो ऑनलाइन क्लासेस हैं वो अपनी start कर रहे हैं, उनके बारे में हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा कि कौन से कॉलेज हैं जो अभी तक अपनी ऑनलाइन क्लासें हैं वो स्टार्ट करने के कगार पर हैं या स्टार्ट करने वाले हैं, या अभी कुछ colleges हैं जिनमें थोड़ा सा एडमिशन का जो प्रोसेस है वो चल रहा है तो अभी लेट हो रहा है, तो इस पर हम लोग बात करेंगे। तो इसके एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स, आप लोग देख सकते हैं कि ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज, ये ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का एक affiliated कॉलेज है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से, तो इसने एक नोटिस के द्वारा आप लोग देख सकते हैं कि बताया है कि all the first year classes of BA, BCom and BSc will start from January tenth two thousand twenty two through online mode. यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि जो ऑनलाइन मोड में क्लासें हैं वो स्टार्ट होंगी। यहाँ पर BA first year, BCom first year और बीएससी फर्स्ट ईयर की। गाइस अभी मैंने थोड़ा सा इसमें पीछे मिस्टेक हुआ कि जो प्रवेश भवन है वो बंद होगा एट और नाइन को, इसके लिए मैं सॉरी चाहूँगा। ये एट और नाइन को बंद रहेगा, टेंथ को ये खुला खुलेगा, तो एट और नाइन को यानी सैटरडे एंड संडे क्या होगा, ये बंद रहेगा, ठीक है। और तो ये जो ऑनलाइन क्लासेस हैं ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज की, ये आपकी स्टार्ट हो रही हैं टेंथ जनवरी 2022 से, यानी कि 10 जनवरी से स्टार्ट होंगी। और वहीं पर जो पहले से क्लासेसें हैं, जो सेकेंड ईयर की क्लासें हैं और फाइनल ईयर की जो क्लासें हैं, ये तो पहले से ही अपने टाइम टेबल के हिसाब से चल रही हैं। तो ये ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज ये अपनी क्लासें स्टार्ट कर रहा है। और वहीं अगर हम लोग बात करें कोई और कॉलेज जैसे कि सीएमपी डिग्री कॉलेज, तो अभी इसमें क्या है कि एडमिशन की जो प्रक्रिया है वो लगातार अभी चल रही है। यूजी के भी एडमिशन अभी हो रहे हैं और पीजी के तो अभी बाकी ही हैं। तो बात हम लोग करें और भी जो colleges हैं जैसे कि ADC, तो इसमें भी अभी कोई ऑनलाइन क्लासेस होने की नोटिस नहीं जारी की है। जैसे ही ये सारे colleges अपनी नोटिस के द्वारा जारी करेंगे तो आप लोगों तक ये न्यूज़ ज़रूर पहुंचाएगी, पहुंचाई जाएगी। सो बिल्कुल भी आप लोग टेंशन नहीं लें। और जो स्टूडेंट्स ने ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज में अपना एडमिशन ले चुके हैं फर्स्ट ईयर में बीए, बीएससी, बीकॉम, वो लोग तैयार रहेंगे। ये 10 जनवरी को इनकी क्लासें स्टार्ट हो रही हैं, ये 10 जनवरी को क्लासेसें स्टार्ट हो रही हैं, ठीक है। इस तो 10 जनवरी को ये क्लासें स्टार्ट हो जाएंगी और आपको वहाँ पर लॉगिन आईडी पासवर्ड दिया जाएगा जिसके थ्रू आपकी क्लासें चलेंगी। तो वो लोग आपको बताएंगे, कुछ टीचर्स होंगे जो वेबसाइट से, कॉलेज की साइट से पढ़ाएंगे, कुछ टीचर गूगल मीट, मीट जूम पे पढ़ाएंगे, तो वो अपने हिसाब से अपना मैनेज करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये थी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए। जो ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज है वो कल अपनी आई मीन 10 जनवरी को अपनी जो ऑनलाइन क्लासें हैं वो स्टार्ट कर रहा है। सो गाइस आप लोग अपनी अपनी क्लासें करें एंड प्लीज़ सभी लोग मास्क लगाएं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ज़रूर करें। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट video में।